नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत अप्लाई किया हुआ है तो इस वीडियो को आप जरूर वॉच करेगा। चाहे आपने 2019 में आवेदन किया है या 2020 में आवेदन किया है या फिर 2021 में आवेदन किया है, इस वीडियो को आप जरूर वॉच करिएगा, क्योंकि सरकार द्वारा सभी आवेदकों का सत्यापन किया जा रहा है और दोस्तों बैंक खाते में पहली किस्त को ट्रांसफ़र भी किया जा रहा है। हालांकि काफ़ी ऐसे लाभार्थी हैं जिनके बैंक खाते में पहली किस्त यानी कि चालीस हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। दोस्तों, यह पैसा किन किन व्यक्तियों को दिया जा रहा है और अब आगे किन किन व्यक्तियों को दिया जाएगा उसके बारे में तमाम जानकारी आपको यहाँ से मिलने वाली है। अगर आपके पास भी कच्चे मकान हैं, पक्के मकान नहीं हैं, आपने आवेदन किया है तो इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहेगा। किन किन व्यक्तियों के बैंक खाते में यह पैसा ट्रांसफ़र किया गया है उसके बारे में भी हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत गरीबों को पक्के मकान यानी कि जिनके पास कच्ची छत है, नए मकान बनाने के लिए पहली किस्त को जारी कर दिया गया है, यानी कि चालीस हज़ार रुपये लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। दोस्तों, यह लाभ उन व्यक्तियों को दिया जा रहा है जिनके पास कच्चे मकान हैं, जिनके पास पक्की छत नहीं है। ऐसे व्यक्तियों को पहली किस्त दी जा रही है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि सरकार द्वारा तीन किस्तों में, जी हाँ दोस्तों, तीन किस्तों में यह पैसा ट्रांसफ़र किया जाएगा। जो पहली किस्त चालीस हज़ार रुपये की ट्रांसफ़र कर दी गई है। अगर आपके बैंक खाते में अब तक पैसा नहीं आया है और आपने आवेदन किया हुआ है तो आपको क्या करना होगा उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। अगर वह आप कार्य करेंगे तो आपके बैंक खाते में दोस्तों नए मकानों का जो पैसा है वह ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो आप अंत तक बने रहेगा और दोस्तों वीडियो को आप देखते रहेगा। तो दोस्तों, व्यक्तियों को पहली किस्त सरकार की तरफ से जारी कर दी गई है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन व्यक्तियों को पहली किस्त नहीं मिली है दोस्तों उनको भी मिलेगी, क्योंकि अभी सरकार द्वारा व्यक्तियों का सत्यापन किया जा रहा है। जो फॉर्म व्यक्तियों ने भरा हुआ है उसका सत्यापन किया जा रहा है। साथ ही दोस्तों अधिकारियों द्वारा सर्वे भी किया जा रहा है और धीरे-धीरे पैसा ट्रांसफ़र किया जा रहा है। जिन व्यक्तियों ने दोस्तों कई सालों से आवेदन किया हुआ है, चाहे वह 2019 में आवेदन किया है या फिर 2020 में आवेदन किया है या 2021 में आवेदन किया है या फिर दोस्तों 2018 में आवेदन किया था, उन सभी का जो डेटा है वह सरकार द्वारा दोस्तों देखा जा रहा है और उसको वेरीफाई किया जा रहा है। क्योंकि काफ़ी व्यक्ति ऐसे हैं कि जिन्होंने दोस्तों 2019 में आवेदन किया था या फिर 2018 में आवेदन किया था और उन्होंने पक्के मकान बना लिए हैं, तो क्या उनको पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, उसके बारे में भी हम आपको यहाँ पर जानकारी देने जा रहे हैं, तो आप अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों आगे जानकारी दी गई है कि अभी तक जिन व्यक्तियों को पैसा नहीं मिला है दोस्तों उनको धीरे-धीरे पैसा दिया जा रहा है। यानी कि दरअसल प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का पैसा सरकार द्वारा धीरे-धीरे लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जा रहा है। जैसे कि हमने आपको बताया है कि जिन व्यक्तियों ने आवेदन किया है उनके दस्तावेजों का, उनके फॉर्म का सत्यापन सरकार द्वारा किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे कि जिन व्यक्तियों ने अपने फॉर्म में गलती की हुई है उनको सरकार की तरफ से पैसा नहीं दिया जाएगा। एक तरह से मिल सकता है दोस्तों उन व्यक्तियों को पैसा, अगर वह व्यक्ति पात्र हैं, उनके पास पक्के मकान नहीं हैं, पक्की छत नहीं है, अगर वह व्यक्ति जो गलती उनसे हो चुकी है वह गलती दोस्तों सुधरवा लेते हैं, ठीक है, तो उनको यहाँ पर सरकार की तरफ से पैसा दे दिया जाएगा। गलती कैसी हो सकती है दोस्तों, हम आपको बता देते हैं। जैसे कि अकाउंट नंबर सही न दिया गया हो, या फिर बैंक अकाउंट में अलग नेम है और फार्म में अलग नाम दिया हुआ है, इस स्थिति में भी सरकार आपका पैसा रोक सकती है दोस्तों। या फिर कोई भी गलती अगर व्यक्ति से हो चुकी है, लाभार्थी से हो चुकी है, तब भी व्यक्तियों को पैसा नहीं दिया जाएगा। आई होप आप यहाँ तक समझ चुके होंगे। अब दोस्तों आगे बात करते हैं, आपको बता दें कि सरकार ने 80 लाख नए घरों को बनाने का लक्ष्य रखा गया है। जी हाँ दोस्तों, 80 लाख नए घर सरकार द्वारा बनाए जाएंगे।
अस्सी लाख यहाँ पर नए घर सरकार द्वारा बनाए जाएंगे। अगर दोस्तों आपने आवेदन किया है तो आप लिस्ट को ज़रूर चेक करिएगा। अगर आप पर यानी कि अगर आपको लिस्ट देखना नहीं आता है, लिस्ट चेक करना नहीं आता है कि आपके बैंक खाते में पैसा आया है या नहीं, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर दीजिएगा। दोस्तों हम आपको 2022-23 की नई लिस्ट कैसे देख सकते हैं आप, हम उसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाएंगे जिसमें आप दोस्तों आसानी से देख पाएंगे, वीडियो को देखकर जानकारी को प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, तो सरकार द्वारा 80 लाख घरों को बनाने का लक्ष्य रखा गया है, जो कि सरकार जल्द ही पूरा करने जा रही है। साथ ही सरकार द्वारा दोस्तों नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है कि दलालों से दूर रहें और एक भी रुपया ना दें। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कहते हैं कि आप हमें इतना परसेंटेज दे दीजिए या फिर दस हज़ार रुपये दे दीजिए, हम आपका पैसा आपको दिलवा देंगे। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। जो भी पैसा सरकार की तरफ से भेजा जाएगा वह आपके बैंक खाते में ही भेजा जाएगा। सरकार की तरफ से इस योजना के अंतर्गत यानी कि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत जो भी पैसा दिया जा रहा है वह मुफ्त पैसा दिया जा रहा है, आपसे एक भी रुपया सरकार नहीं लेगी। ठीक है दोस्तों, सरकार की तरफ से यह एक आर्थिक सहायता दी गई है। साथ ही अधिकारियों को भी अलर्ट किया गया है कि जिन व्यक्तियों का सत्यापन किया गया है उन तक जल्द से जल्द पैसा पहुंचाया जाए। दोस्तों आपने कब आवेदन किया था आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। आपने 2018 में आवेदन किया था या फिर 2019 में आवेदन किया था, जब भी आपने आवेदन किया था आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही दोस्तों हम आपसे निवेदन करेंगे कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही सरकार द्वारा यहाँ पर दोस्तों एक नोटिफिकेशन में और भी जानकारी दी है कि जिन व्यक्तियों के पास पहली किस्त यानी कि चालीस हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए गए हैं, अगर वह नए मकान नहीं बनाते हैं, पक्के मकान नहीं बनाते हैं, तो उन पर कार्रवाई सरकार द्वारा की जाएगी। अगर आप तक पैसा पहुंच चुका है तो आप ऐसी गलती ना करें, आप जल्द से जल्द अपने कार्य का निर्माण, अपने मकानों का निर्माण करना प्रारंभ कर दें और दोस्तों आप नए घरों का आनंद उठाइएगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। चलिए दोस्तों, अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एक लाख बीस हज़ार रुपये पक्के मकानों के लिए सरकार द्वारा ट्रांसफ़र किए जाएंगे।
ऐसी ही वीडियो प्राप्त करने के लिए आप बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा, ऑल पर क्लिक करिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और दोस्तों उसकी जानकारी आप प्राप्त कर सकें और आप तक अच्छी अच्छी जानकारियाँ पहुंचती रहे।